मध्यप्रदेश मानसून 2019 की लाइव अपडेट। अगले 24 घंटे में मध्यप्रदेश के इन जिलों में भीषण बारिश की चेतावनी। तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब न्यूज़ चैनल में। मैं हूं आपका ज्ञान मित्र Kuldeep pandey. दर्शकों, आज के वीडियो में बात करने जा रहे हैं मध्यप्रदेश में अगले 24 घंटों में मध्यप्रदेश के इन जिलों में भीषण बारिश की चेतावनी मौसम विभाग द्वारा जारी की गई है। कौन कौन से जिले हैं और क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुँच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। चलिए दोस्तों, आज आज शुरू करते हैं आज का विषय। दर्शकों, आपको वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहेंगे कि आपके क्षेत्र में यदि मानसून आ गया है और बारिश हो रही है तो आप हमें कमेंट्स करके अवश्य बताएं कि आपके यहाँ पर कैसी बारिश हुई और किस प्रकार का मानसून ने आपके ज़िले में दस्तक दी है। चलिए दोस्तों, नया समय आज शुरू करते हैं आज का विषय। दोस्तों, मध्यप्रदेश में लंबे इंतजार के बाद आखिरकार मानसून ने दस्तक दे दी है। मंडला छिंदवाड़ा के रास्ते मानसून मध्यप्रदेश में पहुंचा है। मौसम विभाग ने मानसून के प्रदेश में पहुंचने की आधिकारिक घोषणा कर दी है। बता दें कि किसी भी एक इलाके में तीन दिन तक मानसून की गतिविधियां चलने और न्यूनतम तीन सेंटीमीटर बारिश होने पर मौसम विभाग द्वारा मानसून आने की घोषणा की जाती है। मंडला, छिंदवाड़ा और खंडवा में सुबह से बारिश जारी है। अनुकूल परिस्थितियों की वजह से दक्षिण पश्चिमी मानसून अच्छी रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। अगले 48 घंटे बाद मौसम भोपाल में इसका असर दिखाई देना शुरू हो जाएगा। अगले 24 घंटों के दौरान कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट भी मौसम विभाग द्वारा जारी किया गया है। प्रदेश में सोमवार को कई इलाकों में मानसून की बारिश शुरू हो गई है। सोमवार शाम इंदौर में तेज बारिश देखी गई है। वहीं शाम तक बालाघाट सहित महाकौशल और मालवा के कुछ क्षेत्रों में बारिश हुई है। पिछले 24 घंटों के दौरान इंदौर, जबलपुर संभाग के जिलों में कुछ स्थानों पर भी बारिश हुई है। मंडला संभाग, बालाघाट जिले सहित आसपास के इलाकों में पिछले तीन दिन में तीन सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश दर्ज की गई है। मानसून के प्रदेश में दस्तक देने के बाद लगातार बारिश की संभावना बनी हुई है। अगले 48 घंटों में रतलाम, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, बड़वानी, उज्जैन, आगर व इंदौर जिले में भारी से भारी बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार दक्षिण पश्चिम मानसून और आगे बढ़ रहा है। यह सोमवार को मध्य महाराष्ट्र का कुछ हिस्सा, मराठवाड़ा का अधिकांश हिस्से और विदर्भ के कुछ भाग तथा उत्तर प्रदेश के पूर्वी हिस्सों में आगे बढ़ा है। अगले 24 घंटों में मानसून की अरब सागर ब्रांच भी मध्यप्रदेश पहुंच जाएगी, जिससे दक्षिण पूर्वी और दक्षिण पश्चिमी मध्यप्रदेश के इलाके तरबतर हो जाएंगे। इन जिलों में बारिश होने की संभावना। अगले 24 घंटे में प्रदेश के अधिकांश इलाकों में बारिश की संभावना है। यहीं पे उज्जैन, नीमच, रतलाम, शाजापुर, देवास, मंदसौर, आगर, इंदौर, धार, खंडवा, खरगोन, अलीराजपुर, झाबुआ, बड़वानी, बुरहानपुर के अधिकांश क्षेत्र में, इसी के साथ जबलपुर, मंडला और मंडलवाड़ और बालाघाट, नरसिंहपुर, सिवनी, कटनी, छिंदवाड़ा, उमरिया, अनूपपुर, शहडोल, डिंडौरी, होशंगाबाद, बैतूल, हरदा जिले के कुछ स्थानों पर बारिश व गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। वहीं रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, भोपाल, रायसेन, राजगढ़, विदिशा, सीहोर, सागर, पन्ना, टीकमगढ़, दमोह, छतरपुर, गुना और अशोकनगर में भी कहीं कहीं पर बौछारें पड़ सकती हैं और बारिश होने की संभावनाएं जताई गई है। हम इस पर लाइव अपडेट बनाए हुए हैं, जिससे कुछ नया अपडेट आएगा हम सबसे पहले आपको सूचित करेंगे। दर्शकों, आशा करते हैं आपको हमारा आज का विषय पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सके। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ मध्यप्रदेश में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। दर्शकों, आज के वीडियो में इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं एक नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।